पायरिया को लेकर लोगों में बहम है कि इसका कोई इलाज नहीं है, लेकिन इसका इलाज बहुत ही पॉसिबल है। दांतों में होने वाली यह बीमारी बहुत ही सीरियस होती है। दांतों को ठीक से साफ ना करने की वजह से पायरिया आसानी से दांतों को अपना शिकार बना लेती है। ऐसी सिचुएशन में दांतों में दर्द, मसूड़ों में सूजन और दांतों की सेंसिटिविटी की शिकायत देखने को बहुत ज्यादा मिलती है। पायरिया की वजह से दांत गिरने का रिस्क भी रहता है और सांसों से बहुत तेज स्मेल, दो दांतों के बीच जगह बनना, कमजोर होकर दांतों का हिलने लगना भी पायरिया के प्रमुख लक्षण है। आमतौर पर इस बीमारी को इतनी सीरियसली से नहीं लिया जाता, लेकिन अगर टाइम पर इसका इलाज ना किया जाए तो यह सीरियस हेल्थ प्रॉब्लम में बदल सकती है। बहुत ज्यादा मरीज दुनिया में पायरिया के ही हैं। इस बीमारी को लेकर लोगों में बहम फैला हुआ है कि इसका कोई इलाज नहीं है, जबकि इसका इलाज पॉसिबल है। हेलो दोस्तों, मैं माही सिंह और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल आओ बातें करें। आज की वीडियो में बात करेंगे पायरिया से हिलने वाले दांतों के बारे में और इससे रिलीफ पाने के लिए कुछ तरीकों के बारे में भी जानेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, आप जानते भी नहीं होंगे कि हमारे मुंह में लगभग 700 किस्म के करोड़ों बैक्टीरिया पाए जाते हैं, जो हमें मुंह और दांतों की कई तरह की बीमारियों से बचाते हैं। दांतों की ठीक तरह से सफाई न करने की वजह से यही बैक्टीरिया हमारे दांतों और मसूड़ों को काफी नुकसान भी पहुंचाते हैं। इसकी वजह से बॉडी की उन हड्डियों को भी काफी नुकसान पहुंचता है जो दांतों को सहयोग करती है। इससे बचने के लिए जरूरी है दांतों की अच्छी तरह से रेगुलर सफाई की जाए। टंग क्लीनर से जीभ की सफाई भी बहुत ज्यादा जरूरी होती है। हर रोज दो बार ब्रश करने की आदत आपको पायरिया से दूर रख सकती है। इसके अलावा पायरिया के इलाज के लिए कुछ होम रेमेडीज का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों, लौंग का यूज पायरिया की बहुत ही खास मेडिसिन के रूप में किया जा सकता है। यह ऑयली इन्फेक्शन को होने से रोकता है। लौंग के तेल की थोड़ी सी क्वांटिटी को लेकर दांतों पर हल्का हल्का ब्रश करें। दूसरा तरीका आता है प्याज। प्याज भी दांतों के लिए बेहतरीन मेडिसिन होती है। प्याज को काटकर तवे पर हल्का सा गर्म कर लें और फिर दांत के नीचे दबाकर मुंह बंद कर लें। 10-12 मिनट तक यूं ही रहने दें। इससे मुंह में काफी लार इकट्ठी हो जाएगी, जो कि पायरिया को जड़ से खत्म करने में आपकी बहुत मदद करेगी। दोस्तों, नीम के फायदे के बारे में तो सबने सुना ही होगा। नीम के पत्ते को सुखाकर उसे किसी बर्तन में रखकर जला लें। बाद में इसकी राख को छानकर उसमें सेंधा नमक मिला लें और सेंधा नमक की क्वांटिटी राख की क्वांटिटी के बिल्कुल इक्वल होनी चाहिए। इस पाउडर से रेगुलर तीन चार बार मंजन करने से पायरिया की बीमारी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। इसके अलावा भी एक चम्मच नारियल का तेल मुंह में डालकर पानी की तरह घुमाने से भी पायरिया की प्रॉब्लम से रिलीफ मिल जाता है। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद।